कुसिचन नूमबर 104 फेक्टराइज तो हमें इस एलजबरिक एक्सप्रेशन को फेक्टराइज करना है तो इसमें हमें फर्स्ट टोटम में कमल लेंगे और सेकेंड जो है इसमें हमें पहले घरी अरेंज कर लेते हैं इसको लिखते हैं 2AX2 प्लस 4AXY प्लस 3BX2 और इसको पहले लिख लेते हैं 6 2AXBXY प्लस 2AY स्क्वार प्लस 3BY स्क्वार तो इक्वार तो फर्स्ट टूटम में कमन है 2AX तो यह होगा X प्लस 2Y और सेकेंड टूटम में कमन है 3BX तो यह होगा X प्लस 2Y और लास्ट के टूटम में कमन है Y स्क्वार तो यह होगा 2A प्लस 3B और अब यह 3 टूटम में फर्म हो रहा है तो हम स्टार्टिंग के 2 टूटम में कमन लेंगे इन दोनों में कमन है X इन्टू X प्लस 2Y तो यह फर्स्ट वाले टूटम में 2A बच रहा है और सेकेंड वाले टूटम में 3B और अब इन में कमन है यह 2 प्लस 3B तो 2A प्लस 3B को कमन लेने से यह X इन्टू X प्लस 2Y प्लस Y स्क्वार यह बच रहा है और फिर हम इस X को मुल्टिप्लाइ करेंगे तो यह होगा X स्क्वार प्लस 2XY प्लस Y स्क्वार तो इक्वल टू 2A प्लस 3B इन्टू रिया फामला होता है X plus Y whole square so equal to 2A plus 3B into X plus Y into X plus Y X plus Y which is the required answer X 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 झाल झाल